कि Hello students and parents Welcome to this video और आज की वीडियो स्पेश्ली स्टूडेंट्स और पेरेंट्स के लिए ही है कुछ पढ़ाने वाला नहीं हूँ कुछ सिखाने वाला भी नहीं हूँ हाँ एक रेलिटे से आपको जरूर्र रावेर कराने वाला हूं क्योंकि आज की वीडियो जिस पॉइंट के पर है पुछ टाइम से कही बार वो चीज़े मैंने नोटिस करी बड़ हर बार मैंने सोचा कि इसको अगनोर कर देते कोई बात नहीं कोई फरक नहीं बढ़ता जैनौरली फरक पढ़ता भी नहीं है लेकिन जब आपके पार्ट पर कोई बात सोची जाती है आपके पार्ट पर जाकर कि उस बात को जब मैं नोटिस करता हूं तो जरूर मेरे माइन में थोट आता है कि पेरेंट शुट भी आवेर्ड आपके लिए यह वेर्नेस बड़ी जरूरी है आप अपने बच्चे की फीज पे करते हैं स्कूल में जाने के लिए जिसको एक सो कोल्ड प्रैवेट इस् करेंसे बहुत बच्चे मुझे जानते होंगे और मैंने कभी बी यह चीज आज सब लगा ता की छी सुनते रहते सुनते रहते तो एक सिन के लिए बारें में बोलने की ज़रूरत है यह बहुत हुआ अब कभी यहारीट चीय लोगों को जो हो आउब घरा देना चाहिए और उसी रियालिटी को लेकर के वाया हूं उस पूरे स्कूल के अंदर बात करूं सुरूं से लेकर के एंड तक इफ आई टॉक आउट तो प्रिंसीपल प्रिंसीपल इसलिए प्रिंसीपल नहीं है क्योंकि उसके पाफ ज़्यादा क्वालिफिकेशन से हैं या यह सो मुझ टैलें इसलिए वो MD, CEO कुछ भी आप कह लीजिए, अगर बात कीज़ें knowledge point की, तो एक इंसा जिसको exercise के question तक नहीं आ सकता, एक इंसान वो जिसकी class में बच्चे सो सकते हैं, एक वो इंसान जो एक language पढ़ाने वाला teacher है, बट वो खुद Hindi नहीं बोल सकता, एक वो जो English बढ़ाता है, ब लेकर अगर उसको 12th class की book में से कोई एक paragraph read out करने के लिए दे, उसको sum up करने के लिए दे, समझाने के लिए दे, तो साइद वो समझाने में ऐस मर्थ हो, CBSC अपने question निकाल करके दे दे और ये कह दिया जाए, कि बच्चों को जरा elaborate कर दो ये question, discuss करना बच्चों के साथ, साइ कर रहे हैं, और सब कुछ own भी कर रहे हैं, parents piece इसलिए लेते हैं, ताकि उनके बच्चों को जी अच्ची education मिले, एक अच्छा teacher, school higher करे, जो उनसे best से best हो सके, वो students के लिए वे लेवर कराई जा, लेकिन ऐसा नहीं होता है, parents आपको बताना चाहूंगा, ऐसा बिल्कुल भी न मैंने खुद को establish किया है, कि अगर आज मैं कहीं जोब करूं ना करूं, doesn't matter, इतना समर्थ मैंने अपने आपको बनाया है, वो आसानी से नहीं बनता गाई, उसके लिए महनत लगती है, उसके लिए दिन रात आपको एक करना पड़ता है, अपने पूरे profession को online shift करना पड़ता ह आपको महनत करनी पड़ती है, लोगों को convince करना पड़ता है, हर काम करना पड़ता है, तब जाकर कि आप खुद को कहीं पर stand करा पाते हैं कि अब आपको लगता है कि अब मैं इस लाइक हूं कि मैं हाँ, कुछ ने कुछ मैंने अचे हूं कि या life में, लेकिन खाली दूसरे की बुराई करके, कि अगर आप किसी parents को बोलते हो, कि आपका बच्चा वहाँ पर क्यूं पड़ने जाता है, आपका बच्चा अगर वही सवाल parents अगर पूछ ले, कि हमारा बच्चा तो आपके पास भी पड़ने के लिए आता है, अगर हमारा बच्चा खराब है, तो आपके पिति देर जाता है बच्चा आता गंटा एक गंटा दो गंटे मैकसिमम दो गंटे देड़ गंटा गंटे के लिए आप सवाल उठा रहे हैं लेकिन अपनी छेषाथ गंटे के लिए कोई जिम्मेदारी नहीं है मैं किसी को ब्लेम करना नहीं चाहूँगा और मैं किसी सबसे पहले स्कूल के उपर सवाल बनता है कि उन बच्चों का अपने क्यों लिया है वह बच्चे क्या ट्रॉशन क्लासिस में जाकर की खराब होते हैं अब साथ गंटे बच्चे को पढ़ाते हैं थाउजन रुपीज ओं फीज लेते मेरे पास तो बच्चे बहुत सारे फी फीस हम नहीं दे रहे हैं इसलिए इस बत का रिस्पास नहीं दे रहे नहीं अगर बच्चा फीस नहीं पे कर सकता अब उसको मेरे से पढ़ना क्या लेकिन वह स्कूल जो बार बार उसी तोपर आप सवाल उड़ाता है उनको कम से कम ये बात सोचने चाहिए कि आपके सबूर स्कोलके वारे में कभी कोई सवाल नहीं उठाया गया कभी नोरे यह नहीं कहें कि हम你可以 स्कूल में सुवल्हेपड़ाया वह स्कूल के थैं आपने पर इंसरों में प्रिंट तैम में जब पी इरेंट्ट के पास पैसे भी नहीं थे यह की कहेंगे कैशिली के फला टीचर ने पढ़ाया उस लिब बढ़ाया लेकिन आपने उस टीचर को सैलरी नहीं दी आप ने cał्य चार जार पांच पच्वस महीने स्ट से काम किराए और टीचर एंप पूरी लगन से काम भी कि bulde आप उसके बदलेता पैसे नहीं दे सकते हैं आप कुछ भी कहां देंगे पेरेंट के सामने बच्चों को सामने अगर बच्चे के सामने आपने बोल दिया कि तुछ पढ़ता है जो उसके पास पढ़ता है उसके से उस्याइब प्रिंसिपल कहता है उसके पास मत भीजा हो तो ऐसा है उसके सबस्क्राइब करेगा है तो दूसरे घाओ से वा जाते हैं मेरे पास ओ Cellar , मैरे पास ऑम बचछे बहुत सारे पढ़ TA है वह सब बच्चे आपके कहने से नहीं आए या या नहीं हो आपके ना कहने से उनके उपर कोई फरक नहीं पढ़ने वाला अगर किसी बच्छे को लगता किस टीचर के पास मैं सीखूंगा तो ही वह आता है वह इसलिए नहीं आता कि यह कौन है या इसका नाम कहा नहीं अगर कोई मेरे पास पढ़ने के लिए आता है तो इस ट्रस्ट पर आता है कि मैं उसको वह चीज दे पाँगा पढ़ा जो स्कूल में नहीं मिलती अगर स्कूल में अपच्छे से दे रहे हैं मैं भी सारे बच्छों को पढ़ाता हूं मैं आज तक किसी बच्छे को नहीं का विड़ आप इंग्लिस का टुशन लग्वा लीजिए नहीं जब मुझे अप लेनी पड़ेगी पेरेंट्स को भी आप पागल से हमजते हो पेरेंट्स आपके स्कूल में भी फीज़ पे कर रहा है उसके बाद कोचिंग क्लासिस में फीज़ पेड़ नहीं है आपको बता दूँँ आप इतनी बड़ी चेल बैटे हैं पेरेंट्स के पास पैसे का कोई पास पास पंद्र स्कूल के बच्छे फिर भी एक इनसान ऐसा है जो बाहर बार अपने स्कूल के छाइख माने वाले बच्छों कोखड़ा करकर पूचता है तो उसके बास तो नहीं जाते हैं वहां क्यों जाते हैं तू क्या इसके पास जाते हैं क्या होता इस तो आप स्पोस्पोस्ट तो आप पांस माले जैंग आपके बाद 600 बच्चे मेरे पास 650 है तब भी आपको इस बात का फीर है कि इन 600 में से 57 बच्चे वागई जाते हैं मैं तो कभी किसी को नहीं कहा कि बैटा आप मेरे पांस पढ़ने आते हैं तो आप स्कूल में क्यों जाते हो वह आपकी च्वाइस है आपका बजट है आपकी अपका फिवर है जहां मन करें आप पहां जाकर करके पढ़िए पढ़ाई जरूरी है अगर मैं अपने अपने सेंटर का आने वाले बच्चों को बोलता हूं यहां भी आपको समझवन नहीं आता है त अजिए फिर भी आप एक बहुत चोटी सोच का शिकार है आप वेखवान से यह प्रात ना करूंगा कि आप उस सोच से बाहर निकले आप अपने जैलेशी फिल करेंगे जलेंगे सामने वाले का कुछ नहीं भीड़ना कुछ भी नहीं भीड़ना सोपचाथ दो चारह जार र ह 결ष आने से लेकिन मैं फिर भी किसी बचे को आप रोगता वर ना ही मैंने कि बच्चे को जबर्दस्ति यह का कि आपको मेरे बास आना है अगर बच्रों लगता कि यहाँ पर मेरे बैने पिर आका कुछ है तो तो कि इसना नहीं और दिलानी है इस बात के लिए मना नहीं करसकता ना तो मेरा स्ट्टुदेंट मना कर सकता है अगर पैसा अगर पैसा के लिए मैंने अपने अलग जगहों पर जहां मुझे सकती है तो कोई फरिकिश नहीं कहा पढ़ा रहा हूं कहा नहीं पढ़ा रहा हूं हाँ लेकिन लेकिन जहां मैं पुरा के लिए WITH कि भी से को नहीं हो इस एक नी बड़ी कोई लालच काम नहीं है मैं ने सहीन नविद्र से बुला है डीट Quindi का काम नहीं है पैसा कवाने के लिए ओनलाइन सेट अप कर रखे हैं वहां से पैसे आते हैं अर्निंग भी आती है सब कुछ आता है लेकिन फिर भी कभी छोटी सोच का शिकार में नहीं होने वाला हूं और भगवान से दया प्रात्र करूंगा कि भगवान आपको इस सोच से निकाले साइब कोई आसपास करने आता ही नहीं करता इवाले कि इस पड़के ब depresal को जाकर जाकर कि वह यह क्या है नहीं है तो आप मेरे पास मत आओ बच्चे कहा तक आप किस को आएगा अगर यहां से क्वालिटी मिलेगी तो बच्चा आएगा और निकालने रखने की तो निकालने वाला तो ऊपर वाला होता है अगर आप किसी को पे नहीं कर सकते अगर आप के पास उत्तरा बजट नहीं है की आप उसीस को अग्दोर खट्टें हैं और गाइज मैंने कभी नहीं कहा कि वीडियो को शेयर करो ये पर वो करो बट आज मैं कहा रहा हूं कि हर एक पेरेंट्स हर एक उस माबाप तक जो स्कूल में फीस्पे करता है इस उमीद में कि स्कूल जे सहरे हमारा बच्चा को सीख कर कहेगा उस पेरेंट्स उस करने के लिए थैंक्स आई होप के चीज़ा आपको समझ में आई होगी इन बातों पर गोर करना ध्यान देना और आगे अपने मैंसे के फूचर के लिए तब भी कोई डिसेजन लेना थैंक्यू है वांडरफुल डेंग